आलू पकोड़ा, pyaaz pakoda और ब्रेड पकोड़ा खा खा के अगर आप भी बोर हो चुके हो तो ये वीडियो आप ही के लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपके लिए एकदम ही नया और बहुत ही मज़ेदार पकोड़ा लेकर आया हूँ, जो कि हम बनाएंगे प्याज और मकाई के दानों से। तो ये जो पकोड़ा है ये खाने में बहुत ही क्रिस्पी लगेगा, अंदर से बहुत ही टेस्टी लगेगा और ये जो पकोड़ा है ना, इसको बनाने के लिए आपको मुश्किल से पंद्रह मिनट लगेगी और बारिश के टाइम पे ये पकोड़ा खाने का कुछ अलग ही मज़ा है। तो शुरू करते हैं इस रेसिपी को। तो इन पकौड़ों को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हुए हैं दो प्याज यानी कि ओनियंस, और इनके छिलके को मैंने निकाल लिया था और अब मैं इनको ऐसा लंबा लंबा चॉप कर रहा हूँ। यहाँ पर तो मैंने प्याज को कट कर लिया है, तो अब हम इसके सारे लेयर्स को अलग अलग करेंगे। चलिए यहाँ पर प्याज तो रेडी है, तो अब हमें यहाँ पर चाहिए दो कप कॉर्न यानी कि मकाई के दाने। और जो मकाई के दाने हैं ना, इनको मैंने बॉईल नहीं किया था। ये जो मकाई के दाने हैं ये ऐसे ही कच्चे ही हमें यहाँ पर यूज़ करने हैं। तो जो मकाई के दाने हैं इनको आपको एक मिक्सर या ग्राइंडर में डालना है और इसको आपको दरदरा पीसना है। इनको आप एकदम ही बारीक मत पीसेगा वरना इसकी पेस्ट बन जाएगी और फिर इसको खाने में मज़ा नहीं आएगा। इसलिए हमें यहाँ पर इसको दरदरा ही पीसना है ताकि इसके जो थोड़े बहुत दाने हैं ना, वो जब खाने में आए तो वो और भी मज़ेदार लगे। यहाँ पर मैंने इसको दरदरा पीस लिया है और जैसा कि आप देख रहे हो कि यहाँ पर कुछ कुछ जो मकाई के दाने हैं वो ऐसे आधे अधूरे ही ग्राइंड किए हुए हैं और हमें बिल्कुल ऐसे ही मकाई के दाने चाहिए। तो अब हम इसको एक बड़े से बाउल में निकाल लेंगे और फिर हमें यहाँ पर इसमें ऐड करनी है दो से तीन बारीक कट की हुई ग्रीन चिलीज यानी कि हरे मिर्च। अब यहाँ पर आपको इसको कितना तीखा रखना है उसके अनुसार आप यहाँ पर ग्रीन चिलीज इसमें ऐड कर सकते हो। अब मसालों में हमें यहाँ पर इसमें डालना है वन फोर टी स्पून टर्मरिक यानी कि हल्दी, एक table spoon red chilli powder. फिर इसमें एक चटपटा टेस्ट लाने के लिए हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून चाट मसाला। अब हम यहाँ पर इसमें ऐड करने वाले हैं एक टीस्पून धनिया जीरा पाउडर यानी कि कोरिएंडर क्यूमिन पाउडर, एक टीस्पून जिंजर पेस्ट यानी कि अदरक की पेस्ट। फिर हम इस पर डालेंगे थोड़ा सा कोरिएंडर यानी कि धनिया, और जो दो प्याज को हमने लंबा लंबा चॉप किया हुआ था वो प्याज भी हम इसमें ऐड करेंगे। अभी जो सारा स्टफिंग है इसमें एक अच्छा सा बाइंडिंग आ पाए और ये जो पकौड़ा है ये क्रिस्पी बन पाए, इसके लिए हम यहाँ पर इसमें ऐड कर रहे हैं दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर। साथ ही साथ हमें यहाँ पर इसमें ऐड करना है वन फोर्थ कप बेसन यानी कि ग्राम फ्लावर। अभी फिलहाल हम इसमें इतना ही बेसन ऐड करेंगे, अगर ज़रूरत पड़ी तो बाद में हम थोड़ा सा और बेसन इसमें ऐड करेंगे। और सबसे एंड में हम इस पर डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। अब हमें यहाँ पर हाथों से इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है, लेकिन इनको मिक्स करते टाइम पे आप इसको मसलते भी जाइएगा ताकि जो प्याज है और जो मकाई के दाने हैं ना उसमें से पानी छूटे। आपको बाहर से इसमें एक्स्ट्रा पानी डालने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो प्याज है और जो मकाई के दाने हैं ना उसमें से जो पानी छूटेगा इसी से आपका पकोड़ा का जो बैटर है ना ये अच्छे से बन जाएगा।
ये देखो, अभी फ़िलहाल हमारा जो बैटर है ना, ये एक दूसरे के साथ अच्छे से जुड़ नहीं रहा है, यानी कि हमें इसमें थोड़ा सा और बेसन डालना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर लगभग और तीन से चार टेबल स्पून बेसन का इस्तेमाल कर रहा हूँ। वापस इसको हम अच्छे से एक बार मिला लेते हैं। ये देखिए, अब हमारा ये जो बैटर है ये एक दूसरे के साथ अच्छे से जुड़ रहा है और अब ये रेडी हो चुका है फ्राई होने के लिए। तो जब आपका तेल अच्छे से गर्म हो जाए ना, उसके बाद आप इसमें एक एक करके पकोड़े फ्राई कीजिए। आपकी कढ़ाई में जितने पकोड़े आ सकते हैं ना, उतने पकोड़े आप इसमें डाल सकते हो। और जब आप इसमें सारे पकोड़े ऐड करोगे, उसके बाद आपको गैस को मीडियम पर रखना है, ताकि ये जो पकोड़े हैं इन पर अच्छा सा कलर भी आए और ये खाने में बहुत ही क्रिस्पी बन पाए। आपको इन पकौड़ों को बीच बीच में पलटते भी रहना है, ताकि इनका जो कलर है वो हर जगह पर एक समान आए। यहाँ पर हमारे जो पकोड़े हैं वो गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो चुके हैं, लेकिन हम इसको थोड़ा सा और ब्राउन होने देंगे। यहाँ पर ये जो पकोड़े हैं ये बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और काफ़ी क्रिस्पी बने हुए हैं। तो अब हम इनको बाहर निकालेंगे। इनको आप एक टिश्यू पेपर या एब्जॉर्बिंग पेपर पर निकाल लीजिए, ताकि जो भी एक्सेस तेल है ना वो एब्जॉर्ब हो जाए। तो लीजिए, यहाँ पर ये बहुत ही गर्मा गर्म Corn Onion Pakoda बन के रेडी हो चुका है। ये अंदर से तो बहुत टेस्टी बना हुआ है ही, साथ ही साथ ये बाहर से भी बहुत ही क्रिस्पी बना है। और अब मैं आपको इसे एक बार तोड़ कर भी दिखाता हूँ। तो है ना ये पकोड़े एकदम ही मज़ेदार। इसको मैं आपको खा कर भी दिखाता हूँ ताकि आपको पता चल सके कि ये खाने में कितना क्रिस्पी बना हुआ है। तो आप भी इस पकोड़े की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें।